हिंदि की कख्षा में आप सभी का स्वागत्य तो आईए प्यारे बच्छो आज हम रस जो विशे है उसके भाग दो की और बढ़ेंगे तो हम आज रसके भाग दो पहली भाग में हमने स्थाई भाव के बारे में समझेंगे तो आज हम वी भाव के बारे में समझेंगे वी भाव का शाब्दिक अर्थ है भावों को विशेश रूप से जगाने वाला अर्थात दे कारण कारण विशे और वस्तुए जो सहरेदय के रिदय में सुप्त पड़े भावों को जगा देती है और उधित कर देती है उन्हें विभाव कहते हैं इन विभाव को दो भागों में दो भेद हैं आलंबन और उधीपन सब में आ गई यह देखे आलंबन और उधीपन आनंबन के भी आगे दो भेद हैं और उधीपन के भी आगे दो भेद हैं चलिए अब जैसे मैंने आपको एक उधारन दिया कि मैं हर्शिता के सामने से गुजरी और बेवजा और कारण मैंने उसको एक चपाट मार दिया तो उसके वहां से क्रोध का भाव जगरीत होगा अब मैं कारण बनी ना मैं कारण बनी आपके अंदर भाव जगाने के लिए तो विभाव होते कारण जिसके कारण भाव जगते हैं यह याद रखें तो हमें आ गए रस में आनंद शब्द याद रखें विभाव में क्या याद रखेंगे कारण तो आलंबन विभाव आलंबन उत्त स वे वस्तुवे और विशे जिनके सहारे भाव उत्त्पन होते हुए उन्हें अलंबन विभाव कहते हैं। और साथी राजाओं के एक कर्मारे जाने से दुरियोधन विलाप करने लगiene यहां दुरियोधन आश्रे तता भाई riot और आजाओं के एक एक मारा हुए जो मन के भावों को उध्विप्ट अर्था तेज करते हैं उन्हें द्वीपन विभाव कहते हैं जैसे अब जैसे और भी सारे बच्चे खड़े हो जाए और कहें मारिये मारिये इसको और मारिये हरुषिता को हुए ना विलाब करने वाला दुरेधन आश्रए है ये तो आपने पहले पढ़ा यहाँ युद्दिके भायानक दिरश भाईयों के कते सिर गायल साथी राजाओं के चीक पुकार हाथ पैर पटकना अदिक रहें आएं दुख के भावों को और भी क्या करते हैं बढ़ाते हैं दिप्त कर रही हैं तो यह सभी क्या हो गए उद्वीपन विभाव समझ में आ गई यह समझ में आए यहां तक समझ में आए तो आज हम जो आहरे में जो रसका जो दूस्रा भाग ह। उसकrem हमने क्या पढ़ंगा किस वारे में पढ़ां विभाव के दो भेद आलंबन और हम दिपार आंश्रे और विषय आलंबन कारण ठीक है उद्वीपन ऐसे भाव ऐसी करते हैं तो आज के लिए मैं अपनी वाले को यहीं विराम करती हूं धन्यवाद